नमस्कार, गुड इवनिंग, क्या हाल चाल है प्यारे बच्चों। आज अमीन का सेकंड वीडियो और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Methods of Preparation of Amines। ठीक है बच्चों, और पहला वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ अमीन, जिसमें क्लासिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, स्ट्रक्चर, इन सब के बारे में हमने डिस्कस किया था। तो आज सेकंड वीडियो शुरू होने वाला है Methods of Preparation of Amine। तो हेडिंग लगा लीजिए, Methods of Preparation of Amine, कौन कौन से मेथड हो सकते हैं अमीन को बनाने के। ठीक है बच्चों, तो चलिए वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं, पहले सारे मेथड लिख लेते हैं। तो नंबर वन, सबसे पहला मेथड है बच्चों अमोनोलाइसिस, अमोनोलाइसिस ऑफ एल्काइल हैलाइड। ठीक है भाई, दूसरा मेथड है हमारे पास reduction, reduction of nitro compound. ठीक है, तीसरा हमारे पास है बच्चों reduction of cyanide, cyanide compound. चौथा हमारे पास है रिडक्शन ऑफ एमाइड। ठीक है, पांचवा हमारे पास है गैब्रियल थैलीमाइड रिएक्शन। ठीक है भाई, और लास्ट हमारे पास है हॉफमैन डिग्रेडेशन या हॉफमैन ब्रोमोमाइड, है ना, ज्यादा अच्छा रहेगा, ब्रोमोमाइड डिग्रेडेशन। ठीक है बच्चों, तो कुल मिला के हमने अमीन बनाना है, यानी हमें क्या चाहिए, NH2 ग्रुप चाहिए, ये वाला ग्रुप चाहिए। ठीक है, अब NH2 ग्रुप हमें उन्हीं कंपाउंड से मिल सकता है जिनमें नाइट्रोजन ग्रुप होगा, है ना बच्चों। तो देखो सपोज पहला हमने लिखा है कि एल्काइल हैलाइड, तो एल्काइल हैलाइड क्या होते हैं, आर एक्स, और अमोनोलाइसिस का मतलब होता है कि एल्काइल हैलाइड के किसके साथ रिएक्शन करेंगे हम, अमोनिया के साथ। तो X निकल जाएगा और यहां से H निकल जाएगा, तो हमें क्या मिल जाएगा, आर एन एच टू। सोचिए ना किस तरह से बनाना है आर एन एच टू, तो उससे रिलेटेड हमें कंपाउंड लेने पड़ेंगे। तो यहां से हमें आर मिलेगा और यहां से हमें एन एच टू मिलेगा, तो हो गया। अब देखिए बच्चों एन ओ टू, तो अगर आपके पास कोई नाइट्रो कंपाउंड है और उसका आप रिडक्शन कर रहे हो, रिडक्शन कर रहे हो मतलब ऑक्सीजन हटा रहे हो और हाइड्रोजन लगा रहे हो, तो फिर भी आपको क्या मिल जाएगा, R N H two. Clear हो गया। उसके बाद बात करते हैं साइनाइड कंपाउंड। साइनाइड कंपाउंड में बच्चों कौन सा ग्रुप होता है, आर सी एन, है ना। अब साइनाइड का भी अगर हम रिडक्शन करें तो हमें जो है क्या मिलेगा, एक अमीनो ग्रुप। साइनाइड में ट्रिपल बॉन्ड एन होता है और अगर जब ट्रिपल बॉन्ड एन का रिडक्शन करते हैं तो हमें क्या मिलता है, C H two N N H two. तो अगेन हमें एक अमाइन, अमाइन मिल जाएगा। अगेन बच्चों अमाइड, तो अमाइड होते हैं सी ओ एन एच टू, ये वाले। तो अमाइड में भी जो है नाइट्रोजन ग्रुप तो प्रेजेंट है ही, अमीनो ग्रुप प्रेजेंट है ही, केवल कार्बोनिल ग्रुप को आपको रिड्यूस करना है। तो अगेन रिडक्शन करेंगे अमाइड का तो हमें क्या मिल जाएगा, अमीन मिल जाएगा। इस तरह से एक नेक्स्ट, अ, नेम रिएक्शन आते हैं जिसका नाम है गैब्रियल थैलिमाइड रिएक्शन। ये अलग तरह की रिएक्शन है। इसमें भी देखिए अमाइड यूज हो रहा है तो कहीं ना कहीं अमीनो ग्रुप इन्वॉल्व है, ठीक है। और उसके बाद है बच्चों हॉफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन। इसमें एक एमाइड एक अमीन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको प्रिपरेशन में सारे ऐसे ऐसे मेथड मिलेंगे जहां पे कोई साइनाइड, नाइट्रो या ऐसा कोई कंपाउंड, ऐसा कोई ग्रुप होगा जिसमें नाइट्रोजन प्रेजेंट होगा, है ना। देखिए कहीं ना कहीं सब में नाइट्रोजन प्रेजेंट है, या तो वो NO2 की फॉर्म में होगा, या तो साइनाइड की फॉर्म में होगा, या तो अमाइड की फॉर्म में होगा। और उसको हम रिडक्शन करके किस फॉर्म में लाएंगे, NH2 की फॉर्म में। तो ये सारे मेथड जो है अमीन को बनाने के काम आते हैं, ठीक है। तो नोट कर लीजिए, पहला है अमोनोलाइसिस ऑफ एल्काइल हैलाइड, दूसरा है रिडक्शन ऑफ नाइट्रो कंपाउंड, तीसरा है साइनाइड कंपाउंड का रिडक्शन, चौथा है अमाइड का रिडक्शन। देखो तीनों का रिडक्शन हो रहा है, नाइट्रो, साइनाइड और अमाइड, इन तीनों का हम करेंगे रिडक्शन। फिर दोनों नेम रिएक्शन है, Gabriel phthalimide and Hofmann bromamide degradation. Clear हो गया? चलो आगे बढ़े, ठीक है भाई। कहां गया डस्टर? तो ये छह मेथड पहले आप नोट कर लीजिए, बहुत सारे क्वेश्चन इन मेथड से रिलेटेड आते हैं, है ना। चले तो अब वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास है बच्चों अमोनोलाइसिस, है ना। तो फर्स्ट हेडिंग लगाएंगे अमोनोलाइसिस ऑफ एल्काइल हैलाइड्स, ठीक है भाई। यानी एल्काइल हैलाइड की किसके साथ रिएक्शन करेंगे, अमोनिया के साथ। तो चलिए देख लेते हैं।
एल्काइल हैलाइड यानी आर एक्स और अमोनिया यानी एन एच थ्री। ठीक है बच्चों, आर और एक्स के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का गैप है तो इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट होंगे, एक्स में माइनस चार्ज, आर में पॉजिटिव चार्ज। अब देखिए बच्चों, नाइट्रोजन के पास दो लोन पेयर है तो ये पॉजिटिव चार्ज इस पर अटैक करेगा। ठीक, तो अब देखो क्या मिला हमें, आर एन एच थ्री और यहां प्लस और एक्स माइनस। इस तरह बच्चों एक सॉल्ट बन जाएगा, एल्काइल अमोनियम हैलाइड। क्या नाम होगा? एल्काइल अमोनियम हैलाइड, एक क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट बन जाएगा। ठीक है बच्चों, अब अगर आप देखिए, अगर आप इस एल्काइल अमोनियम हैलाइड को NaOH के साथ ट्रीट करेंगे तो ये अपने आप को डिग्रेड कर देगा। यानी देखो X किसके साथ जाएगा, Na, तो देखो NaX प्लस यहां से H निकल जाएगा और यहां से OH, तो क्या मिला आपको H2O। ठीक है, अब यहां क्या बचा बच्चों, यहां क्या बचा, एक NH2। तो देखिए ये हमें एक अमीन मिल गया, करेक्ट। तो पहले हमने अमोनिया के साथ रिएक्शन करके अमोनियम सॉल्ट बनाया, उसके बाद जो अमोनियम सॉल्ट है NaOH के साथ रिएक्शन करके एक अमीन में कन्वर्ट हो जाता है और साथ में बच्चों NaX और वाटर आपको मिल जाता है। क्लियर? तो इस तरह हमें एक प्राइमरी अमीन मिल जाता है। क्लियर हो गया भाई? तो इतना समझ में आ गया, ठीक है। अब बच्चों जो ये अमोनोलाइसिस है, इससे आप primary, secondary, tertiary, even quaternary ammonium compound तक आप बना सकते हो। कैसे, चलो देखते हैं। मिटा दूं ये, ठीक है। तो हमने लिया है प्राइमरी अमीन, है ना, तो प्राइमरी अमीन हुआ बच्चों आर एन एच टू, और यूज कर रहे हैं आप दोबारा से इसमें आर एक्स, एक एल्किल हैलाइड डालेंगे। तो बच्चों यहां से जो है हैलोजन और यहां से हाइड्रोजन निकलेगा, ठीक है, और ये आर जो है डायरेक्ट यहां ऐड हो जाएगा। देखो आर एन एच आर, ये देखो ये जो आर है ये इस एच को रिप्लेस कर देगा और एच और एक्स अलग हो जाएंगे, माइनस एच एन एक्स, सही है, एच एक्स अलग हो गए। तो बच्चों ये था हमारे पास प्राइमरी अमीन और अब हो गया हमारे पास सेकेंडरी अमीन।
दोबारा से अगर आप एक और एल्काइल हैलाइड इसमें मिक्स करोगे तो जो बचा कुचा H है वो X के साथ निकल जाएगा, माइनस एच एक्स की फॉर्म में, और R इस पे अटैक यानी अटैच्ड हो जाएगा, R N R N R। तो अब आपको मिल जाएगा टर्सरी अमीन इस तरह से। एक बार और रिएक्शन हो सकती है। दोबारा से अगर आपने इसमें आर और एक्स डाला तो इस समय हाइड्रोजन तो है नहीं, ये पूरा के पूरा ग्रुप इस पे आ जाएगा। देखिए कैसे, ये यहां किया, ये माइनस, ये प्लस, इस पर जो है लोन पेयर थे तो आर यहां अटैक हो गया और एक्स बाहर रहेगा। देखिए R N R R N R, चार आर, तो इस पे क्या चार्ज आएगा, प्लस, इस पूरे पे आ जाएगा प्लस, और जो एक्स है उस पे आ जाएगा माइनस। तो this is tetra alkyl ammonium halides, halide है ना, tetra alkyl ammonium halide, quaternary ammonium है ये, क्वाटरनरी अमीन है ना, इस तरह से। तो बच्चों अमोनोलाइसिस ऑफ एल्काइल हैलाइड से आप प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और इवन क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड भी बना सकते हो। बस आपको आर की वैल्यू चेंज करते जाना है तो आपको अलग-अलग टाइप के अमीन मिलते जाएंगे। क्लियर हो गया? तो इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यही है। कौन सा डिसएडवांटेज है? The mixture of amine will produce by ammonolysis of alkyl halide. तो कई सारे अमीन बनते हैं, यानी मिक्सचर प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी सारे के सारे एक साथ रहेंगे उसमें। तो ये बड़ा डिसएडवांटेज है, इसमें से आप इनको सेपरेट नहीं कर सकते हैं। क्लियर हो गया? चलो अब अगर आपको केवल और केवल एक अमीन बनाना है, देखिए ठीक है भाई, इतना हो गया। हम्म। अब बच्चों अगर आपको देखो दो कंडीशन है ना, देखो मैं दो कंडीशन आपको बता रहा हूं। आपने लिया, मान लिया जाए R X plus N H three, और एन एच थ्री को अगर हम बच्चों एक्सेस लेते हैं तो केवल और केवल प्राइमरी अमीन आपका मेजर प्रोडक्ट होगा, केवल ये बनेगा। लेकिन अगर आपने एल्काइल हैलाइड को एक्सेस लिया तो बच्चों आपका प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और इवन क्वाटरनरी अमीन बनेगा, यानी mixture of amine will provide if we take alkyl halide in excess. तो अगर आप अमोनिया को एक्सेस रखते हो तो केवल आपको प्राइमरी अमीन मिलेगा, और अगर आप एल्किल हैलाइड को एक्सेस करते हो तो बार-बार रिएक्शन होगी, तो प्राइमरी भी, सेकेंडरी भी, टर्सरी भी और क्वाटरनरी अमीन आपको मिल सकता है। तो क्लियर हो गया। तो इस तरह से हम बच्चों अमोनोलाइसिस ऑफ एल्किल हैलाइड से अलग-अलग तरह के अमीन का प्रोडक्शन करते हैं। समझ में आ गया? ठीक है। अब करना क्या है, रिएक्शन कैसे करनी है, देखिए सपोज मान लिया जाए कि मेरे पास है C two H five N C L, ठीक है, और हमने इसके साथ मिला दिया अमोनिया, तो बच्चों क्या होगा, C two H five N H two, देखिए आर वही है, प्लस क्या निकला यहां से, एच और सी एल माइनस हो गया, तो प्लस छोड़ दीजिए। अब आपको दोबारा से और अमीन बनाना है, तो यहां पर जो है मान लिया जाए मैं लेता हूं C, C S three C H two N C L, दोबारा से एल्किल हैलाइड, तो एक एल्काइल ग्रुप और अटैच हो जाएगा और एक एच सी एल निकल जाएगा। देखिए C two H five C L, ठीक है, सॉरी सी एल नहीं, ये वाला है ना, सेकेंडरी अमीन बना। और दोबारा से अगर आपने जो है इसमें C two H five C L मिलाया तो again minus H C L, इधर वाला और इधर वाला, और एक सी टू एच फाइव और लग जाएगा, तो C two H five N, C two H five और ऊपर भी सी टू एच फाइव, ठीक है, ये हो गया आपका टर्सरी अमीन। क्लियर। तो बस केवल आर की वैल्यू चेंज करनी है और आपको नए नए टाइप के अमीन मिल सकते हैं। और अगर आपने C two H five C L एक बार और मिला तो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट आपको मिल सकता है। This is ethyl chloride, this is ethyl amine, this is diethyl amine, this is tri ethyl amine, और ये हो जाएगा tetra ethyl ammonium chloride. Clear हो गया। तो इस तरह से हम अलग-अलग टाइप के अमीन को बना सकते हैं। ठीक है भाई, चलो तो ये मेथड पूरा हो गया हमारे पास कि अमोनोलाइसिस से हम किस टाइप के अमीन को बना सकते हैं, है ना। ठीक है, चलो भाई। अच्छा, एक और इसमें चीज रह जाती है कि जो हमारा एल्काइल हैलाइड है, है ना, जो एल्काइल हैलाइड है उसका रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा। तो सिंपल सी बात है भाई, जिसका बॉन्ड वीक उसका रेट ऑफ रिएक्शन ज्यादा। तो देखिए एल्किल हैलाइड में आर आई जो है सबसे ज्यादा यानी सबसे जल्दी रिएक्शन देगा, रेट ऑफ reaction of different alkyl halide. तो अभी हमने एल्काइल हैलाइड लिए थे, तो मोस्टली क्या लिया जाता है, आर आई जल्दी देगा, आर बी आर थोड़ा लेट, आर सी एल और लेट, आर एफ सबसे लेट। डिपेंड करता है कि बॉन्ड देखो, दोनों के बीच बॉन्ड वीक है जल्दी टूटेगा, बॉन्ड थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है और स्ट्रॉन्ग है सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो जितना ज्यादा बॉन्ड स्ट्रांग होगा, बॉन्ड को टूटने में उतना टाइम लगेगा, तो रेट ऑफ रिएक्शन भी उतना ही मुश्किल होगा या उतना डिले होगा। क्लियर हो गया? ठीक है। तो ये था बच्चों हमारे पास अमोनोलाइसिस ऑफ एल्काइल हैलाइड। ठीक है, अब नेक्स्ट मेथड हमारे पास है सेकंड। सेकंड मेथड हमारे पास रिडक्शन ऑफ नाइट्रो कंपाउंड है ना बच्चों। अब देखिए, अब जैसे यहां पे एक वर्ड आया है रिडक्शन, तो बच्चों रिडक्शन जब भी होता है किसकी प्रेजेंस में होता है, रिड्यूसिंग एजेंट्स होते हैं हमेशा ना, ठीक है। और यहां पर जो है नाइट्रो ग्रुप को कुछ खास तरह के रिड्यूसिंग एजेंट रिड्यूस करते हैं, ठीक है। एक तो होता है बच्चों मेटल प्लस एसिड, ध्यान रखें मेटल और एसिड। अब कौन कौन से मेटल एसिड है, जैसे Fe plus HCl एक ये होता है, दूसरा होता है हमारे पास Zn plus HCl और तीसरा होता है टिन प्लस HCl। ये तीनों के तीनों क्या करते हैं, हाइड्रोजन गैस देते हैं और वो हाइड्रोजन गैस इस नाइट्रो ग्रुप का रिडक्शन करेगी, ठीक है। और जब भी बच्चों नाइट्रो ग्रुप का रिडक्शन होगा तो ऑक्सीजन आउट हाइड्रोजन इन, तो क्या बनेगा, NH2 group, ठीक है। तो ये तीन हम रिड्यूसिंग एजेंट यूज करेंगे और इसके साथ एक रिड्यूसिंग एजेंट और होता है nickel platinum and palladium plus H2। तो चार टोटल हमारे पास रिड्यूसिंग एजेंट है, Fe plus HCl, Zn, SnHCl और मेटल प्लस हाइड्रोजन, ठीक है। तो बच्चों क्या होगा, RNO2, ठीक है, यहां पे लिखे PT plus H2, तो क्या हो जाएगा RNH2, क्लियर, ये बन गया, ठीक है। और O किस फॉर्म में निकला बच्चों, H2O की फॉर्म में निकल जाता है ना, तो H2O लिखने की जरूरत है नहीं, वैसे इतना चलेगा, है ना। रिडक्शन, सीधे रिडक्शन करो आप, ठीक है भाई। उसी तरह जो है ARNO2 और ऊपर लिखा हमने SN plus HCl, तो क्या मिलेगा ARNH2, ठीक है। तो ये हुआ आपका एल्काइल अमीन और ये वाला हुआ आपका एराइल अमीन। ठीक है भाई, चलो तो अब आर और ए आर की वैल्यू चेंज करो, अलग-अलग टाइप के आपको अमीन मिलते रहेंगे। समझ में आ गया इतना? ठीक है, अब देखो मान लिया जाए मैं करता हूं C two H five N O two, N O two है ना, नाइट्रो एथेन, और हम यहां पर यूज करेंगे निकल प्लस एच टू, तो C two H five N H two ethyl amine बन जाएगा, है ना, इथाइल अमीन। क्लियर हो गया? ठीक, दूसरा हमने लिया नाइट्रोबेंजीन और यूज किया F E plus H C L और S N plus H C L, कोई सा भी यूज कर सकते हैं आप ना। तो क्या हो जाएगा बच्चों, nitro group get reduce into N H two group, तो आपको मिल जाएगा एनिलीन। क्लियर, और दिस इज कॉल्ड नाइट्रोबेंजीन। तो नाइट्रोबेंजीन यानी एन ओ टू ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो रहा है, N H two group with the help of reducing agent. तो कोई सा भी आप यूज कीजिए, एल्काइल हो चाहे एराइल हो, सब, सबके सब किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, एक अमीनो ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएंगे। और आपको जो है एक प्राइमरी अमीन, ध्यान रखें हमेशा इनमें एक प्राइमरी अमीन ही मिलता है, जबकि इससे पहले वाले मेथड में प्राइमरी भी, सेकेंडरी भी, टर्सरी भी और क्वाटरनरी अमीन सब मिल रहे थे, लेकिन यहां पर केवल आपको केवल क्या मिलेगा, प्राइमरी अमीन मिलेगा। क्लियर, समझ में आ गया? ठीक है, बस आपको रिड्यूसिंग एजेंट का ध्यान रखना है, है ना, कौन कौन से रिड्यूसिंग एजेंट हम यूज कर रहे हैं। अब देखो यहां पे एक एक्सेप्शन मैं आपको बताने वाला हूं। यहां पर बच्चों अगर हम एक रिड्यूसिंग एजेंट जिसका नाम है lithium aluminium hydride, it is famous reducing agent lithium aluminium hydride, इसके साथ अगर हम रिडक्शन करेंगे तो अब आपको बच्चों एनिलीन नहीं मिलेगा, ध्यान रखिए। तो इसके साथ डायरेक्ट एनिलीन नहीं मिलता, बल्कि क्या मिलता है, देखिए इसके साथ मिलता है ये वाला कंपाउंड, और this compound is called azobenzene. तो ध्यान रखिए बच्चों, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ कभी भी एनिलीन नहीं मिलेगा, जबकि इनके साथ एनिलीन मिलेगा। तो लिथियम एल्यूमिनियम के साथ आपको क्या मिलेगा, एजोबेंजीन मिलेगा। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, दिस इज कॉल्ड एक्सेप्शन। कई बार पूछ लेते हैं कि इसके साथ रिड्यूस करवाएं तो क्या मिलेगा। क्लियर, एजोबेंजीन। तो समझ में आ गया बच्चों कि नाइट्रो ग्रुप का रिडक्शन अगर हम करेंगे तो हमें किस टाइप के अमीन मिलेंगे और कौन-कौन से रिड्यूसिंग एजेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखें कौन-कौन से रिड्यूसिंग एजेंट हम यहां पर इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो नोट कीजिए फटाफट, ठीक है भाई, चलो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट हमारे पास है रिडक्शन ऑफ साइनाइड, है ना, तो मिटा दो इसे। तीसरा थर्ड हेडिंग डालिए, रिडक्शन ऑफ साइनाइड कंपाउंड, ठीक है, सी एन। तो सी एन बच्चों क्या होता है, सी ट्रिपल बॉन्ड एन, ठीक है। पेन चेंज कर लेते हैं, खत्म हो गई। अब देखिए बच्चों अगेन वही, यहां पर भी रिडक्शन शब्द आ रहा है, इसका मतलब यहां पर रिड्यूसिंग एजेंट यूज हो गया। तो कौन कौन से रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं बच्चों देख लीजिए, है ना। एक तो रिड्यूसिंग एजेंट होता है यहां पर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ये तो होता ही होता है, साइनाइड ग्रुप को करेगा, ठीक है। दूसरा यहां पर रिड्यूसिंग एजेंट होता है बच्चों आ, ये वाला, है ना, सोडियम एंड इथेनॉल, ठीक है। और तीसरा हमारे पास एक रिड्यूसिंग एजेंट यूज होता है, क्या था भाई यहां पर, हाँ लिथियम, हाँ वही जो ये मेटल प्लस एसिड है ना, nickel PT and PD plus H two. तो ये तीन रिड्यूसिंग एजेंट स्पेसिफिक हैं किसके लिए, साइनाइड ग्रुप के लिए, ठीक है। जबकि नाइट्रो ग्रुप में केवल ये वाला था, है ना, ये दो नहीं थे। तो ध्यान रखिए ये दो अलग से आ गए, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड और सोडियम इथेनॉल। तो बच्चों जब सोडियम और इथेनॉल की रिएक्शन होती है तो अगेन हमें क्या मिलता है, एच टू मिलता है, ठीक है। तो देख लेते हैं आर सी एन, ठीक है, तो रिडक्शन, तो हमने यहां लिखा निकल प्लस एच टू, तो R C H two N N H two, ठीक है। यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड था तो ट्रिपल बॉन्ड किसमें कन्वर्ट हो गया, पहले डबल बॉन्ड में फिर सिंगल बॉन्ड में, तो क्या मिल गया हमें, एक अमीन मिल गया, ठीक है। देखिए हम्म, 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 यहाँ पे हमने रखा बेंजीन और सी एन, ठीक है बच्चों, और बेंजीन और सी एन, और यहाँ पे हमने यूज किया C two H five O H और एन ए, तो अगेन हमें क्या मिल जाएगा बच्चों, C H two N N H two, this is called benzyl amine. Clear हो गया। देखो साइनाइड एक कार्बन एक्स्ट्रा है ना, कार्बन एक्स्ट्रा आएगा वहां पर, क्लियर हो गया। इसी तरह आप और भी लिख सकते हैं, सपोज मान लिया जाए हमने C H three C H two C N, ठीक है, और यहाँ पर हमने लिखा लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड, ठीक है, तो क्या हो जाएगा बच्चों, C H three C H two और सी एन का हमेशा क्या होगा, C H two and N H two, ठीक है भाई, तो ये हो जा हमारे पास हो जाएगा प्रोपाइल अमीन। ठीक है, प्रोपाइल अमीन। तो बस सिंपल कुछ नहीं करना, अगर सी एन ग्रुप है तो सी एन ग्रुप बच्चों किसमें डायरेक्ट कन्वर्ट होगा, C H two N N H two बस, और बाकी या तो आर जुड़ा होगा या तो ए आर जुड़ा होगा। ठीक है, समझ में आ गया? तो ठीक है, नोट करो फटाफट कि इस तरह से हम साइनाइड का और नाइट्रो का रिडक्शन करते हैं। बस हमारे पास थोड़ा सा जो रिएजेंट है वो अलग-अलग होते हैं, है ना। चलो थोड़ा सा मैं लोड कर लेता हूं एक, तो इतना समझ में आ गया। इसमें भी बच्चों एक एक्सेप्शन है, मैं भी आपको बताने वाला हूं। ठीक है, आपने शायद एल्डिहाइड और कीटोन में पढ़ा होगा कि साइनाइड का अगर हम रिडक्शन S N C L two और एच सी एल की प्रेजेंस में करते हैं, किसकी प्रेजेंस में बच्चों, S N C L two और एच सी एल। देखिए इसको मिटा दूं, हम्म, हो गया। देखिए अगर आप साइनाइड का रिडक्शन करते हैं S N plus H C L followed by water, तो बच्चों अब आपको एक अमीन ना मिलके क्या मिलता है, एक एल्डिहाइड। ध्यान रखिए, दिस इज कॉल्ड एक्सेप्शन। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हमने जो है एस एन और एच सी एल किस फॉर्म में लिया था, रिड्यूसिंग एजेंट के फॉर्म में लिया था नाइट्रो के लिए, है ना। तो नाइट्रो को तो ये अमीनो ग्रुप में कन्वर्ट कर रहा है, लेकिन बच्चों ये साइनाइड ग्रुप को किसमें कन्वर्ट करेगा, एल्डिहाइड ग्रुप में, ना कि अमीनो ग्रुप में। तो इसीलिए हम जो है केवल इन रिड्यूसिंग एजेंट का यूज करते हैं, इसका यूज नहीं करते हैं। क्लियर हो गया? तो ये थोड़ा सा आपको एक्सेप्शन ध्यान रखना है, ठीक है। दो एक्सेप्शन मैंने आपको बता दिए। चलो नेक्स्ट, तीसरा हम चौथा है ना, हम्म, ये मिटा दूं, ठीक है भाई। अब चौथा हमारे पास है बच्चों रिडक्शन ऑफ, कौन सा था, रिडक्शन ऑफ एमाइड। एमाइड, और एमाइड होता है बच्चों सी ओ एन एच टू। तो सीधी सी बात है, जब हम एमाइड का रिडक्शन करेंगे तो किसका रिडक्शन करेंगे एक्चुअली में, सी ओ ग्रुप का, है ना। तो देखिए C double O N H two, और अगर हम इसका करेंगे रिडक्शन तो किसका रिडक्शन होगा, सी ओ ग्रुप का रिडक्शन होगा। तो C O group convert into C H two N N H two. Clear? तो ये बस सिंपल सी बात है कि अमाइड का रिडक्शन हम सीधे किसमें करने वाले हैं, अमीन में करने वाले हैं। क्लियर है? ठीक है। अब देखिए बच्चों कौन कौन से यहां पर जो है रिड्यूसिंग एजेंट हो सकते हैं। तो जो रिड्यूसिंग एजेंट हमने वहां पर पढ़े वही के वही। The reducing agent are lithium, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, lithium aluminium hydride and sodium and ethanol. बस दो रिड्यूसिंग एजेंट हमारे पास है, है ना। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड पहले भी था और सोडियम इथेनॉल पहले भी था। तो एमाइड और साइनाइड दोनों को रिड्यूस करके किसमें कन्वर्ट करेंगे, अमीन ग्रुप में। ठीक है भाई, तो चलो देख लेते हैं। C H three C O N H two और यहां पर हमने लिखा लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। ठीक है, तो सी ओ ग्रुप रिड्यूस होगा, C H three C H two N N H two, है ना। This is called ethylamine, this is called acetamide, acetamide और this is called ethyl amine. Clear? Second, benzene के ऊपर आप लगा दो C O N H two group और यहां पर लिया हो सोडियम प्लस इथेनॉल, है ना, सोडियम प्लस इथेनॉल। तो क्या होगा बच्चों, ये जो हमारा सी ओ है वो सी एच टू में कन्वर्ट हो जाएगा और N H two S H जैसा रहता वैसा रहेगा। तो ये बन जाएगा बच्चों बेंजाइल अमीन, है ना, बेंजाइल अमीन, और इसका नाम था हमारे पास बेंजामाइड। क्लियर? बस ध्यान क्या रखना है कि amide group convert into the amine group, लेकिन सी कहीं नहीं जाएगा। ठीक है, तो समझ में आ गया बच्चों कि रिडक्शन ऑफ अमाइड हम किस किस तरह से करते हैं। तो नोट करो जरा फटाफट, तब तक मैं इसको जरा लोड कर देता हूं। ये लोड हुआ नहीं, ठीक है, चलो बहुत अच्छी बात है। तो बस जब भी आप रिडक्शन की बात करेंगे तो रिड्यूसिंग एजेंट का ध्यान रखेंगे, कौन से रिड्यूसिंग एजेंट यूज हो रहे हैं, कौन से नहीं हो रहे, कहां पर कोई एक्सेप्शन आ रहा है, कहां पर एक्सेप्शन नहीं आ रहा है, है ना। ठीक है, चलो नेक्स्ट, रिडक्शन कंप्लीट, ठीक है भाई। फिफ्थ वाला मेथड हमारे पास है बच्चों, अ, गैब्रियल थैलीमाइड रिएक्शन, है ना, गैब्रियल थैलीमाइड रिएक्शन। तो सबसे पहले हम बना लेते हैं कि थैलीमाइड होता क्या है, ठीक है। अब देखो बच्चों, तो हमारे पास C O N C O N H N, this is called phthalimide, Gabriel phthalimide, है ना, ठीक है। अब देखिए इस थैलामाइड से हमें क्या बनाना है, अमीन बनाना है। तो हमें इसको अलग करना पड़ेगा, बाकी से हमें मतलब नहीं, अमीन हमें यहां से मिलेगा। तो सबसे पहले बच्चों हम इसकी रिएक्शन करवाते हैं के ओ एच से। तो के ओ एच में जो ओ एच है वो इस एच को निकाल देता है और के जो है डायरेक्ट एन पे लग जाता है। तो देखिए सी ओ सी ओ जैसा था वैसा ही, एन जैसा था वैसा ही, एन के साथ लग गया के, तो एन हो गया माइनस, के हो गया प्लस। अब थोड़ा सा ये ग्रुप पोलर हो गया है और यहां से minus H two O remove हो जाएगा। क्लियर, ठीक है। तो पोटेशियम सॉल्ट बन गया है थैलीमाइड का। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिए, अब इसमें हम यहां पर ऐड करते हैं एक एल्काइल हैलाइड, are और एक्स मैंने लिखा है। तो बच्चों एल्काइल हैलाइड अब यहां से ब्रेक डाउन होगा और जो K है वो X के साथ जाएगा और आर एन के साथ अटैच हो जाएगा। देखिए किस तरह से, C O C O, N के साथ इस समय आ गया आर, क्लियर, और निकला क्या, माइनस के एन एक्स, ठीक है। तो एन के साथ अब आर आ गया। अब हमें क्या करना है, अमीन बनाना है, है ना। तो हमें इतना पोर्शन चाहिए। तो अब बच्चों हम इसको ट्रीट करते हैं एन ए ओ एच से, तो ये वाले बॉन्ड ब्रेक डाउन हो जाते हैं दोनों के दोनों। क्लियर। तो देखो जब ये दोनों बॉन्ड ब्रेक डाउन हो जाते हैं तो हमें जो है एक इस तरह का कंपाउंड मिलता है, C double O N A N C double O N A, इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पर टू एन ए एच ले लेंगे और जो हमारे पास आर है वो एन एच टू के साथ अलग हो जाएगा। तो यहां पर हमें प्राइमरी अमीन मिल जाता है और इसको हम बोल देंगे बच्चों सोडियम थैलेट, थैलिक एसिड का सोडियम सॉल्ट। ठीक है, थैलिक एसिड सब लोग जानते हैं। थैलिक एसिड क्या होता है, C double O H N C double O H, this is called phthalic acid. और आपने उसको सोडियम के साथ मिक्स कर दिया तो उसका नाम हो गया सोडियम थैलेट। तो ये रिएक्शन इस तरह से होती है। सबसे पहले हमने क्या किया, थैलामाइड लिया, ठीक है, थैलामाइड को हमने केवल से रिएक्शन कराए तो यहां से H निकला, यहां से OH निकला, तो माइनस एच टू होगा, तो K किसके साथ आ गया, N के साथ। देखिए इस तरह से, तो यहाँ पे पोलर हो गया है ना। अब हमने जिस तरह के अमीन को बनाना है उस तरह का R और X लेंगे, उस तरह का एल्किल हैलाइड लेंगे, तो जो है X group जो है K के साथ निकल जाएगा, माइनस के एक्स, और R किसके साथ लग जाएगा, इसके साथ। ठीक है, अब हमें अमीन चाहिए तो ऑब्वियसली हमें दोनों बॉन्ड तोड़ने पड़ेंगे, तो हमने क्या किया, यहां पर यूज किया NaOH। ठीक है, कई बार बच्चों हम यहां पर जो है H2O भी यूज करते हैं, हाइड्रोलिसिस भी करते हैं, तो यहां पर सोडियम थैलेट की जगह क्या बनेगा, थैलिक एसिड ये बनेगा। अगर H2O use किया तो थैलिक एसिड, और सोडियम हाइड्रोक्साइड यूज किया तो सोडियम थैलेट, तो दोनों बॉन्ड टूट जाते हैं। ठीक है, और उसके बाद ये कंपाउंड बनने के बाद हमें जो है क्या मिलता है, आर एन एच टू, यानी इसके साथ H और इसके साथ H आ जाता है, तो a primary amine can formed. ठीक है भाई, तो इस तरह से ये रिएक्शन चलती है। ठीक है, आप देखिए इसका सबसे बड़ा एडवांटेज या आप डिसएडवांटेज बोल रहे हो या लिमिटेशंस जो भी आप बोलो, है ना, गैब्रियल थैलामाइड की लिमिटेशंस है ना। देखिए यहां पे लिख रहा हूं मैं limitations, only primary aliphatic amine can formed, बस ध्यान रखना है। गैब्रियल थैलामाइड रिएक्शन से केवल प्राइमरी अमीन बनते हैं, और वो भी कैसे, एलिफैटिक, यानी आप जो है इस तरह के एरोमेटिक अमीन को इस मेथड से नहीं बना सकते। कई बार पूछा भी जाता है कि ऐसा क्यों होता है। Only primary aliphatic amine can formed, not secondary, tertiary और इवन एरोमेटिक अमीन। एरोमेटिक किसी भी टाइप का नहीं बनेगा, लेकिन एलिफैटिक, सेकेंडरी और टर्सरी भी नहीं बनेगा, केवल और केवल प्राइमरी और वो भी एलिफैटिक अमीन बनेंगे। अब इसका रीजन क्या है, देखिए बच्चों, पहले तो देखिए कि एलिफेटिक और एरोमेटिक क्यों बन रहे हैं। देखिए यहां पर मैंने लिया आर और एक्स, ठीक है, यानी आर एक एल्काइल ग्रुप है और एक्स क्या है, एक हमारा हेलोजन है। अगर बच्चों यहां पर हम लेते बेंजीन और एक्स, ठीक है, तो यहां पर बच्चों क्या होता है कि हमें आर और एक्स बॉन्ड को तोड़ना है, क्योंकि तभी तो आर जो है इस पर लगेगा, ठीक है। तो एल्काइल हैलाइड में से आर और एक्स को तोड़ना इजी है क्योंकि यहां पर कोई रेजोनेंस नहीं है। लेकिन बच्चों बेंजीन और एक्स दोनों एक दूसरे से रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो यहां पर ए आर और एक्स बॉन्ड को तोड़ना डिफिकल्ट है, यानी इस बॉन्ड को तोड़ना मुश्किल है और इस बॉन्ड को तोड़ना आसान है। इसीलिए जो है एलिफेटिक अमीन आसानी से बनाए जा सकते हैं, एरोमेटिक अमीन नहीं बन सकते हैं। क्लियर हो गया। दूसरा रीजन देखो, जब भी दूसरा तरीका, दूसरा हाँ दूसरा प्रॉब्लम क्या है कि हाँ प्राइमरी क्यों बन रहे हैं ना। एलिफेटिक और एरोमेटिक का तो कंसेप्ट क्लियर हो गया कि एलि, एरो, एलिफेटिक में बॉन्ड इजीली ब्रेक हो जाता है, एरोमेटिक में बॉन्ड ब्रेक नहीं होता है, इसलिए नहीं बनते, ठीक है। अब देखिए दूसरा प्राइमरी अमीन क्यों बन रहे हैं। देखो जब भी हम यहां पर बॉन्ड ब्रेक डाउन करेंगे तो हमेशा दो हाइड्रोजन लगेंगे। देखिए तो जब नाइट्रोजन पर दो हाइड्रोजन लगेंगे बच्चों तो उस नाइट्रोजन को हम प्राइमरी अमीन ही बोलेंगे। क्लियर हो गया। सेकेंडरी अमीन बनने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है, क्योंकि आप मैक्सिमम केवल एक एल्काइल ग्रुप को ही नाइट्रोजन पर लगा सकते हैं, और जब नाइट्रोजन पर एक एल्काइल ग्रुप लगा होगा तो हमेशा वो प्राइमरी ही बनेगा, सेकेंडरी नहीं बनेगा। क्लियर हो गया। तो ये गैब्रियल थैलामाइड रिएक्शन है, और गैब्रियल थैलामाइड की रिएक्शन की लिमिटेशंस आप देख लीजिए, केवल और केवल प्राइमरी एलिफेटिक अमीन इससे बनाए जा सकते हैं। क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट वाला है, सिक्स वाला है ना, हॉफमैन ब्रोमोमाइड या हॉफमैन ब्रोमोमाइड है ना, ब्रोमोमाइड रिएक्शन या डिग्रेडेशन आप जो भी बोलना चाहिए, ठीक है। एक चीज बच्चों आपको ध्यान रखनी है, what is Hofmann bromamide reaction. सबसे पहले तो देखिए, एक एमाइड जब एक अमीन में कन्वर्ट होता है उसको हम बोलते हैं हॉफमैन ब्रोमोमाइड रिएक्शन। एन एमाइड, ध्यान रखें दोस्तों ना, एक एमाइड एक अमीन में कन्वर्ट होता है, this is called Hofmann bromamide reaction, पहली बात, ठीक है। अब देखिए इस रिएक्शन में क्या होता है, पहला हमने लिखा एमाइड कन्वर्ट इनटू अमीन। दूसरा देखिए बच्चों, जब एमाइड अमीन में बनता है तो एक कार्बन प्रोडक्ट में कम हो जाता है। देखिए बिल्कुल ध्यान रखिए, यहां से कार्बन निकल गया तो this is called carbon down reaction. ध्यान रखिए कार्बन डाउन रिएक्शन है। अमाइड में एक कार्बन ज्यादा होगा, अमीन में एक कार्बन कम होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। जबकि अगर हम ध्यान दीजिए ना, जबकि अगर हम रिडक्शन करेंगे है ना, तो बच्चों रिडक्शन में कभी भी कार्बन नंबर कम नहीं होते हैं, जितना आपने अमाइड लिया है उतना ही अमीन बनेगा रिडक्शन में। लेकिन इस रिएक्शन में एक कार्बन लेस हो जाता है प्रोडक्ट में। क्लियर हो गया, ठीक है। तो इसीलिए इसको बोलते हैं कार्बन डाउन रिएक्शन। तीसरा, इसमें जो हम रिएजेंट यूज करते हैं बच्चों वो है B R two plus K O H. बस ध्यान रखिए, कई बार के ओ एच की जगह जो है एन ए ओ एच भी यूज कर सकते हैं। तो B R two plus alkali, these are the two reagent which used in the Hofmann bromamide degradation. तो यहां पर हम लिखेंगे B R two plus K O H. तो जहां पर बी are to और के ओ एच लिखा होता है समझ जाना चाहिए कि इधर एमाइड होगा और इस साइड अमीन होगा। क्लियर हो गया, ठीक है। तो ये हॉफमैन ब्रोमोमाइड की खास बात है कि एमाइड अमीन में कन्वर्ट होता है, हमेशा जो प्रोडक्ट होगा वो रिएक्टेंट के एक कार्बन कम होगा, यानी रिएक्टेंट के पास कार्बन ज्यादा होगा, प्रोडक्ट के पास कार्बन कम होगा, क्योंकि सीओ निकल रहा है, ठीक है। और रिएजेंट हम कौन सा यूज करेंगे, B R two plus alkali, यानी के ओ एच और एन ए ओ एच। क्लियर, ठीक है। ये तीन आप नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, अब इसी को अगर हम रिएक्शन में करना चाहें तो कैसे, देखिए ना। सबसे पहले हमने लिया है बच्चों R C O N H two plus B R two plus four K O H, ऐसा रिएक्शन में लिखते हैं। अब देखिए सबसे पहले क्या करना, आपको एक अमीन बना देना है, यानी सी ओ को आपने हटा देना है और इन दोनों को जोड़ दिया, ठीक है। अब जो सी ओ है बच्चों वो किस फॉर्म में आएगा, वो कार्बोनेट की फॉर्म में अलग हो जाएगा। K two C O three plus ये जो बी आर है वो के के साथ चल जाएगा, two K B R and last में क्या होगा, टू एच टू ओ।
ठीक है भाई, तो चार और एक पांच, तीन और दो पांच ऑक्सीजन हो गए। तो इस तरह से आपको एक यहां पर भी प्राइमरी अमीन मिलता है, ठीक है, नॉट सेकेंडरी नॉट टर्सरी, यहां पर भी आपको प्राइमरी अमीन मिलेगा। और जो हमारा कार्बोनिल ग्रुप था वो कार्बोनेट की फॉर्म में अलग है। तो देखिए यहां पर जो है एक कार्बन ज्यादा है, लेकिन जो हमारा प्रोडक्ट है उसमें एक कार्बन कम है, इसीलिए इसको हम बोलेंगे कार्बन डाउन रिएक्शन। समझ गए? और B R two plus alkali आपको लगाने हैं। क्लियर हो गया भाई? ठीक है, अब देखो इसके कुछ एग्जांपल करते हैं। मिटा दूं? मिटा दिया जाए। देखिए मान लिया जाए आपके पास बेंजामाइड है और इसका हम बोल रहे हैं आपको B R two plus four K O H है ना, सीधे लिख दिया मैंने ऊपर, ठीक है। तो क्या करना बच्चों, अमाइड को पहले अमीन बनाना है, तो एन एच टू, ठीक है। और जो मैंने बाय प्रोडक्ट लिखे थे वो हर किसी रिएक्शन में आएंगे। क्या कहते हैं by product? Two K B R plus K two C O three plus two H two O, ये हर बार होंगे। बस ध्यान रखना है कि क्या बना, एनिलीन बना, और ये क्या था, बेंजामाइड था। तो बच्चों ये हॉफमैन ब्रोमोमाइड का कमाल है। अगर आप बेंजामाइड का रिडक्शन करोगे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड में तो तब आपको जो है ऐसा वाला अमीन मिलेगा, है ना, ये बेसिक डिफरेंस है, ये वाला अमीन मिलेगा, यानी इसका नाम होगा बेंजाइल अमीन। बेंजाइल अमीन, देखिए डिफरेंस कितना है, बेंजामाइड में कार्बन जितने हैं उतने ही बेंजाइल अमीन में कार्बन है, ठीक है। लेकिन बच्चों बेंजामाइड में जितने कार्बन है हॉफमैन ब्रोमाइड के केस में उतने कार्बन नहीं है। तो क्लियर ध्यान रखिए कि हॉफमैन ब्रोमोमाइड एक कार्बन डाउन रिएक्शन है, जबकि रिडक्शन में जो है जितने कार्बन प्रोडक्ट रिएक्टेंट के पास है उतने ही कार्बन प्रोडक्ट के पास भी आ रहे हैं। क्लियर हो रहा है? ठीक है, तो दोनों में बेसिक डिफरेंस है, है ना। चलो तो इसी तरह से बस आपको रिएक्शन करनी है ना। अब यहां पर मान लिया जाए मैं यूज करता हूं कोई और अमाइड, जैसे C H three C H two C O N H two, तो टोटल कितने कार्बन है, तीन कार्बन है। तो हमारे प्रोडक्ट में कितने कार्बन होने चाहिए बच्चों, दो कार्बन होने चाहिए। तो देख लीजिए, तो सी ओ को हटा देना है तो हो जाएगा C H three C H two N N H two. देखिए दो कार्बन वाला प्रोडक्ट बन जाएगा जिसका नाम है इथाइल अमीन, और plus two K B R plus K two C O three N two S two O. तो बस ये रिएजेंट आपको याद रखना है कि B R two plus K O H का यूज हम हॉफमैन डिग्रेडेशन में करते हैं। ठीक है बच्चों, तो नोट करो फटाफट कि क्या हो रहा है इसमें।
तो ये सारे के सारे थे Methods of Preparation of Amine। तो ये छह के छह मेथड आपको ढंग से याद रखने हैं, खासकर जो लास्ट वाले गैब्रियल थैलामाइड और हॉफमैन ब्रोमोमाइड रिएक्शन, ये कई बार पूछी भी जाती है। क्लियर हो गया? चलो नेक्स्ट लेक्चर में बाकी पोर्शन कवर कर लेंगे, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।